हेलो दोस्तो नमस्कार मैं विक्की आप सबका स्वागत करता हूँ आपके स्वीटूब चलनल ट्रेन यातरा पर आज हम बात करेंगे ट्रेन नंबर 12562 नई दिली से खुलकर जैनेगर को जाने वाली स्वतंदता सेनानी सुपरफास्ट एक्सवस के बारे में जो की जाती है कानपूर, इलाहबाद, समस्तिपूर, दरभंगा के रास्ते तो जानेंगे इस्टन की साय जानकारी इसके हॉल्ट के बारे में तो मिलता हूँ छोटे से इंट्रो के बाद बने ने गाए स्वीडियो में हमारे साथ प्रेस देखरेक इस्ट सेंट्रल रेल वजन करती है दोस्तो यह एक डेली टेन है, यह टेन ने दिली से डेली खुलती है जैनगर के लिए दोस्तो यह टेन का लोको डिवर्सल होता है समस्तिपूर जंग्सन में यह टेन अपना 1235 किलोमेटर का ट्रेवल डिस्टेंस अपने 22 घंटे 45 मिन पुड़ा करती है इसके ने दिली से लेकर जैनगर तक 19 होल्ट आते हैं 54 किलोमेटर पर आवर्स की एड़ो स्वीड रहती है यह टेन इदिली से खुलकर कानपूर प्रयागराज वारानसी बलिया छप्परा सोनपूर हाजीपूर मुझफरपूर समस्तिपूर दर्भंगा मधुवन्नी की रास्ते जैनगर तक जाती है बहुत ही इंपॉर्टेन अगर आप किसी फैस्टिव सीजन में ट्रेवल कर रहे हैं तो टिकट मिलना ही यह कपनी बड़ी बात है तो दोस्तों इस ट्रेन की पैंटिकर की सुबदां को बात करूं तो इस ट्रेन में इसका खुद का पैंटिकर का कोच है तो आपको खाने पी एक्पिस के खाना बूक कर सकते हैं अब बात करते हैं इस सवतंतता सहरानी सुपरफास्ट एकक्पिस के लोकोमेटिव के बारे में तो इस ट्रेन में आपको मिलेगा LHV रेक का फर्स एसी क्लास का दो डब्बा जिसका किराया है 3630 उर्पे पर पर सन नई दिल्ली से जयनेगर वहीं आपको इस ट्रेन में सकेंड एसी क्लास का डब्बा मिलेगा एक जिसका किराया है 2125 रुपे पर परसन ये किराया में बता रहा है आपको नई दिली से जैनेगर तक का आप बागी किराया आप नेट पर चेक कर सकते हैं वहीं आपको थर्डिसी क्लास की डब्बे मिलेंगे दो जिसका किराया है 1470 रुपे पर परसन नई दिली से जैनेगर 26 रुबे दोस्तों इन किराय में उपर नीचे हो सकता है तो कि पास हो दुबार कन्फरूम कर लें रेलवी की वेबसाइट या उनके टिकट काउंटर पे अब बात करता हूं सुतनता से नानी सुपरफास्ट एक्सपरिस के टैम टेबल रूट हॉल्ट के बारे में दोस्तों य द गने के बाद रात में 10-34 पर अली गड़ के प्लेट्फर में 3 से रवाना होती है अभी पहुझती है कानपूर सेंड्रल रात में 2-40 पर कानपूर में इसका पांच मिन्ट का ल्ट है दू बांच में रुखने ग्यानपूरोर में 2 मिंट का होल्ट है शुबध में 7 बजे यहां से रवाना होती है ब्लैटवर hanuk Pi 8 बजे यहां से रवाना होती है अब यह पहुंसती है दस में टुकने के बाद सुब्म में आठ पेंतिस पर यहां से रवाना होती है प्लैटव्ण नमेर 1- 2 से अभी पहुंसती और निहार जंग्सन सुबह में 9 बच के 13 मिंट पर और निहार में 2 मिंट का उल्ट है सुबह में 9 बच के 15 मिंट पर यहां सरवाना होती है दोस्तों platform मत 3 से अभी पहुंसती गाजीपूर सिटी सुबह में 9 148 पर गाजी पूर सिटी में पांच मिन्ध होल्ट है सुभमें नो बच के थिरपन मिन्ट पर यहासर रवाना होती है अभिपांसते यूसुफपूर सुभमें दस बच के 10 व। पर यूसूफपूर में दो मिन्ट कर ऐसे चैसे प्लिए सब्सक्राइब नकिकी है और kimlae पर सुर्मनपूर में दो मिन्ट का हॉल्ट है सुवह में 11.45 पर यहां से रवाना होती है प्लाटफॉन मर एक से अब यह रिंगा अगला शेसन है दोस्तों वह है चपरा जंगशन दोफर में 12.45 में पहुंसती है और यहां पर इसका पंदरे मिन्ट का हॉल्ट है दोफर में 1 से रवाना होती है, अब यह पहुंसती है, सोनपूर जंगसन दुफर में 2 बजे, सोनपूर में 2 government का होलट है, दुफर में 2 बज़ की 2 damit पर सोनपूर के प्लेटवार्ट हमें 2 से चलती है Jainagar के लिए, अभी पहुंस्ती हाजीपूर दुफर में 2 बच के 5 मिंट पर हाजीपूर में 5 मिंट का होल्ट है दुफर में 2 बच के 10 मिंट पर हाजीपूर के प्लेटफोर में 4 सरवाना होती है दोस्तों अभी पहुंसी मुझफ़फपूर जंग्सन सम्गो तीन 25 पर मुझफ़फपूर में 5 मिDER को हुल्ट है सम्गो सारे 3 बजे मुझफ़फपूर के प्लैट्फोर नमर 21 से रवाना होती है जीयनेगर के लिए अब ये पहुंसती समस्तिपूर जंगसन समगो 4.35 पर समस्तिपूर में 25 मिंट का होल्ट है समगो 5 वजे समस्तिपूर के प्लेटफ़न में 3.4 से रवाना होती है दरभंगा के लिए आगे बढ़ती है अब ये पहुंसती दरभंगा जंग्सन समगो 5.50 पर दरभंगा में 5 मिंट का होल्ट है समगो 5.55 मिंट पर दरभंगा प्लेटफ़न में 1 सरह खुडवाना होती है अब ये पहुंसती दोस्तो सकरी जंग्सन समगो 6.18 पर सकरी में 2 मिंट का होल्ट है संगो 6-20 पर सक्री के प्लाटफ़न मर एक से रवाना होती है जय नगर के लिए अब ये पहुंसती है मदुबनी संगो 6-33 पर मदुबनी में 3 मिन का होल्ट है सामगो 6.36 पर मधुबनी के प्लेटफॉर्मर एक या तीन से रवाना होती है दोस्तो अभी अपनी डेस्टेसन पहुंसती है जैन अगर सामगो 7 बची पच्चिस मिने पहुंसती है प्लेटफॉर्मर एक या दो पर लगती है अपनी 1235 किलोमेटर को दीता करके बहुत धन्यवाद दोस्तो वीडियो को देखने के लिए